दोस्तों, इसी वीडियो ने हम Chak De India फिल्म में एक सीन डिज़ाइन देखते हैं। एक सीन डिज़ाइन पे कौन सा एलिमेंट्स इस्तेमाल किया है, एक बार देखो। आप अच्छी तरह जानते हैं Chak De India फिल्म। एक बार एक सीन याद करो और एक बार देखो। कबीर खान, Shah Rukh Khan ने वुमेन हॉकी टीम को कोच स्थान पर आ गया। कोच के रूप में कबीर खान आते हैं। आने के बाद उसने सभी खिलाड़ियों को, टीम मेंबर्स को अपना परिचय देने के लिए कहते हैं। हर कोई अपना नाम बताता है, हर कोई अपना नाम बताता है और वहाँ किस राज्य का है बताता है। मैं चंडीगढ़ से आया, मैं महाराष्ट्र से आया, वो बताता है। यह समय कबीर खान ने परिचय देने के अपने तरीके को तोड़ दिया। आप सभी अपने राज्य की ओर से नहीं खेल रहे हैं, बस हमारा देश की ओर से खेल रहे हैं कि हमारा भारत है। यही कबीर खान का वॉइस, कबीर खान का दृष्टिकोण है। सीन डिज़ाइन, दृश्य डिज़ाइन देखो। यह दृश्य सामान्य तरीके से शुरू होता है, लेकिन यहाँ नायक की सोच और प्रतिक्रिया को बढ़ाता है। हॉकी एक व्यक्तिगत खेल नहीं है, यह टीम भावना का खेल है। हॉकी एक व्यक्तिगत खेल नहीं है, यह टीम भावना का खेल है। इसलिए यहाँ मेरा राज और मेरा स्थान कहकर किसी भी तरह की बाधा नहीं बनाना, बनाने को संकेत देता है। मेरा राष्ट्र और मेरा देश की वैश्विक भावना आनी चाहिए। इसलिए स्क्रिप्ट लिखते समय में राइटर को गहन प्रभावी दृश्यों पर एकाग्रता बनाए रखने की आवश्यकता है, जो मुख्य कहानी को बढ़ाते हैं, न कि केवल दृश्यों को पारित करने के लिए है। सीन डिज़ाइन देखो। सीन डिज़ाइन का दृश्य, दृश्य डिज़ाइन का स्टेप्स देखो। स्टेप वन, सीन ओपनिंग, दृश्य खोलना और दृश्य प्रारंभिक होना।
दृश्य प्रारंभ देखो, यह धीरे धीरे शुरू होता है। स्टेप टू में अन्य पात्रों की कार्रवाई और सवाल, एक थोड़ा सा सवाल और अन्य पात्रों की कार्रवाई आते हैं स्टेप टू में। स्टेप थ्री में मुख्य पात्र हीरो की प्रतिक्रिया, मुख्य पात्र की प्रतिक्रिया प्रभावी रूप से आते हैं। मुख्य पात्र का खेल और नाटक आनी चाहिए। कहानी के मुख्य विचार की ऊंचाई ये, कहानी के मुख्य विचार की ऊंचाई यहाँ से आते हैं स्टेप थ्री में। ये असली कंटेंट होता है। आर आर भी आते हैं, आप एक बार देखो, आर आर री रिकॉर्डिंग साउंड आते हैं। स्टेप फोर ये एंडिंग, सीन एंडिंग है, दृश्य समापन। मुस्कुराहट के साथ अति उत्कृष्ट आते हैं ये सीन एंडिंग पे, सीन समापन में मुस्कुराहट के साथ अतिवृष्ट आते हैं। सीन ओपनिंग दृश्य खोलना, दृश्य प्रारंभिक, सीन एंडिंग दृश्य समापन। बीच में एक प्यारा सा नाटक और सामग्री का इतना हिस्सा है। जब आप दृश्य लिख रहे होते हैं तो अपनी कहानी केंद्रित बात का पता लगाता है। उस प्रकार के दृश्यों को अधिक लिखो, तब आपकी कहानी उसी पर प्रकाश डाला जाएगा। आप एक बार और उदाहरण दृश्य अलग अलग फिल्म में भी देखो। 3 idiots में Farhan nitrate pre rationalisation classroom scene एक बार देखो, उसी दृश्य खोलना देखो। मुख्य पात्र मुख्य पात्र रांचो, प्यारा सा नाटक याद करो। Dream girl में Ayushmann Khurrana first phone call scene call centre पे एक बार याद करो, ध्यान से सोच लो। उसी दृश्य में मुख्य पात्र आयुष्मान खुराना प्यारा सा नाटक है, वो अच्छा सीन डिज़ाइन था। Gully boy देखो, gully boy में Ranveer Singh first time singing scene देखो, यहाँ भी अच्छा डिज़ाइन है। अक्षय कुमार pad man देखो, pad man में प्रेजेंटेशन सीन देखो, अच्छा सीन डिज़ाइन है, अच्छा सीन डिज़ाइन किया है। Paan singh thomar देखो, Paan singh thomar में आइसक्रीम सीन देखो, ये सुपर सीन है, अच्छा डिज़ाइन किया। सभी दृश्यों में दृश्य डिज़ाइन देखो, ध्यान से सोच लो, तब आप दृश्य लिख रहे को तरीका समझते हैं। ओके दोस्तों, हमेशा दोस्तों, हमेशा एक बात याद रखें, अच्छा कहानी हमेशा अच्छा दृश्यों पर आधारित होता है। Good story is always based on good scenes. हमेशा याद करो, याद रखें और अच्छा दृश्यों लिखो। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।